लोग हिंदी के नोट्स बनाना चाहते हैं लेकिन उनको आइडिया नहीं है? आप में से कितने लोग हैं जो हिंदी के नोट्स बनाना चाहते हैं लेकिन उनको आइडिया नहीं है कि नोट्स कैसे बनने हैं? चलेगा, हिंदी के नोट्स बनाना बड़ा आसान भी है और बड़ा कठिन भी है। देखो, आप लोगों को सबसे ज्यादा समस्या आती है काल विभाजन वाले क्वेश्चन में कि कौन से कवि का समयकाल कब है, और सबसे बड़ी और जरूरी बात, रचनाओं का क्रम से सजाने में आपको सबसे ज्यादा समस्या आती है। इस क्लास को मैं अपने कई बार के net जेआरएफ की एग्जाम को उत्तीर्ण करने के अनुभव से, एसआरएफ सीनियर रिसर्च करने के अनुभव से और पीएचडी के एक्सपीरियंस से बतलाने वाला हूं। मैं आपको बतला दूं कि मैं कई बार net जेआरएफ क्वालिफाई हूं। जो नए छात्र हैं उनको बतला रहा हूं ताकि उनको मेरे बारे में ज्ञात हो जाए। मैंने एसआरएफ किया है, सीनियर रिसर्च फेलोशिप, और मैंने जेआरएफ भी किया है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप। इसके अलावा मैंने देश की सबसे प्रतिष्ठित संस्था से हिंदी साहित्य में पीएचडी किया है और कई वर्षों तक, कई वर्षों से आपको Unacademy पर पढ़ा रहा हूं और कई वर्षों से मैं कॉलेज विश्वविद्यालयों में पढ़ने पढ़ाने का अनुभव है। इस एग्जाम को मैंने मात्र चार महीने में पास कर लिया था, पहली बार जब मैंने इस एग्जाम को दिया था एमए के दौरान। वो ही रणनीति मैं आपको इस क्लास में समझाऊंगा और मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे हमको नोट्स तैयार करके चीजों को पढ़ना है। ये क्लास रोज बारह बजे होती है तो आपको बारह बजे आना है। आपको पता होगा कि हिंदी साहित्य के अंदर बहुत सारे काल, देखो अब, अब मेरी चीजें ना यहां से आगे तुम चीजों को ध्यान से सुनते जाओ। आपने समझा होगा कि हिंदी साहित्य में कई सारे काल विभाजन होते हैं, जैसे आदिकाल, उसके बाद में क्या आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। आधुनिक काल में भी कई सारे छायावाद, द्विवेदी युग, प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, ऐसे आगे तक अकविता तक हम लोग चलते चले जाते हैं। काल क्या है? सबसे पहली बात, एक मुद्दा आता है हमारे बीच में काल। देखो, अगर आप मेरी इस क्लास को बीच में छोड़कर चले गए ना, यकीन मानो कुछ नहीं समझोगे। काल क्या है? काल एक समय है, एक दौर है, जैसे जिस तरीके का आज का समय चल रहा है, हम ये नहीं कहते यार पहले के जमाने में ये होता था और आज के जमाने में ये होता है। समय एक दौर है और उसी दौर के अनुसार साहित्य लेखन में फर्क आया है। हिंदी साहित्य को समझने के लिए आपको थोड़ा सा वैज्ञानिक दिमाग लगाना पड़ेगा, एक थोड़ी सी अप्रोच बनानी पड़ेगी। मेरी बात, मेरे एक एक शब्द को ध्यान से सुनना, एक अप्रोच बनानी पड़ेगी आपको। देखो, अगर हम बाबा आदम के जमाने से अगर कोई किताब पढ़ी, किताब उठाई और अगर किताब को पढ़ दिया ना, यकीन मानो कुछ समझ नहीं लगेगा आपको, ऐसे कुछ समझ नहीं लगेगा, ऐसे पढ़ दोगे। आपको बहुत सारे टीचर्स ऐसे हैं जो बहुत सारी किताब रिकमेंड करते होंगे। मैं एक विश्वविद्यालय में पढ़ाता था, तो मैं, मेरी उम्र तो जैसे ही आपको पता ही है कि अभी कई साल पहले की बात कर रहा हूं, तो मैं उस समय और यंग था। एक किस्सा सुनाता हूं आपको, उस समय और भी यंग था। तो एक छात्रा थी एमए की, और मैं उस समय बीए को और एमए को पढ़ाता था, एमए फर्स्ट ईयर को। एक छात्रा थी जो हमारे एचओडी के पास गई और उनसे उन्होंने कहा कि सर मैं जेआरएफ नेट की तैयारी करना चाहती हूँ, मुझे किताब बतला दीजिए। हमारे एचओडी महाराज ने रामचंद्र शुक्ल बता दिए, डॉक्टर नागेंद्र बता दिए, है ना, और इसके अलावा बच्चन बता दिए। यानी कि उन बच्ची को आठ नौ किताब, नौ दस किताब बता दी। और मैं उस समय ना लाइब्रेरी संभाला करता था, मतलब मैं कंप्यूटर वगैरह में एक्सपर्ट था, तो मुझे लाइब्रेरी की जिम्मेदारी दे रखी थी। जो डिपार्टमेंट में लाइब्रेरी होती है, डिपार्टमेंट में एक छोटी लाइब्रेरी होती है, उसको लाइब्रेरियन भी हैंडल कर लेता है या फिर कोई शिक्षक एक्सपर्ट है तो वहां पर जाकर केबिन नहीं होता जब तक वहां पर बैठ सकता है। तो हमारे जो एचओडी थे, हमारे एचओडी जो थे, उन्होंने इतनी सारी किताब उस बच्ची को रिकमेंड कर दी और मुझे आकर लिस्ट थमा दी कि सर मुझे ये ये सारी किताबें चाहिए। मैंने एक हमारे जो स्टाफ मेंबर थे उनसे बोला भाई ये ये किताब निकाल दो, जो जो चाहिए वो दे दो। इश्यू कराने के साथ मेरे पास आई, इस बच्चे के पास तो इतनी सी किताब दिख रही है आपको गोले में, उसके पास इतनी किताब थी, इतनी इतनी किताब, वो इतनी किताब थी अगर उसको पढ़ने लगे ना और वो लग, बच्ची लगातार पढ़े ना तो कोई पांच छह साल तो पढ़ने में चली जाएगी, याद तो करना दूर की बात। मैंने उसको देखा और उसकी तरफ हंसा मैं, बेटा मैंने किसने बताई है? अब मैंने क्या एचओडी ने बताई है, तो अब एचओडी ने बताई है तो मैं भी क्या कहूं। मैंने कहा बेटा पास करना चाहती हो या फिर विद्वान बनना चाहती हो? मैंने सीधा सवाल किया, मैंने तुम एग्जाम पास करना चाहती हो या विद्वान बनना चाहती हो? उसने बोला सर मुझे तो एग्जाम पास करनी है। तो मैंने कहा ऐसा करो बेटा किताबों को जमा करवा दो, इन किताबों को जमा करा दो, इनमें कुछ नहीं होने वाला इन किताबों से।
मैं बताऊंगा आपको कैसे पढ़ना है। फिर मैंने बताया उसको कैसे पढ़ना है। और वही चीज अगर आज इस Video को देख रही हो, क्या नहीं देख रही होगी, अब तो वो एक कॉलेज में पढ़ाती है, पीएचडी कर रही है आ, वो बच्ची, जे आर एफ आर एफ सब हो गया। आ, किस दिन इंटरव्यू में ले आऊंगा उसको मैं। फिर मैंने समझाया कि आपको कैसे पढ़ना है। देखो, हमको विद्वान बनने के लिए ना बहुत समय पड़ा है हमारे पास। अभी हमको एग्जाम पास कर लेना था, इतना ज्ञान हो जाए ना, साई इतना दीजिए जा मैं कुटुंब समाए, और मैं भी भूखा ना रहूं साधु ना भूखा जाए। तो हमको सिर्फ इतना ज्ञान दे दो प्रभु मालिक कि हमसे अभी का काम हो जाए, हमारा अटका ना रहे, बाद में बात की सोची जाएगी। तो हमको ये एग्जाम पास करनी है, hindi sahitya की जो भी एग्जाम बनती है वो, बस, और काम हम बाद में कर लेंगे। काम का है बाद में, सोफे तोड़ने का काम है और यही काम है यूनिवर्सिटी में, और काम क्या है। तो अब सुनते जाइए आगे हमको कैसे बढ़ना है। काल विभाजन एक दौर है, एक माइंड सेटअप कि यार उस माइंड, उस समय एक इस प्रकार की सोच के व्यक्ति रहते थे और दूसरे काल में इस प्रकार की सोच के व्यक्ति रहते थे। एक छोटा सा उदाहरण से समझाता हूं तो आपकी आपको समझने में बेहतर मिल जाए। जैसा कि आप सभी को पता है, भारत देश आजाद हुआ था। भारतेंदु काल एक काल है, भारतेंदु। मैं आपको समझाते जाऊं भारतेंदु काल, भारतेंदु काल का समय क्या है नीचे बताओ, समय क्या है नीचे बताओ, नीचे कमेंट्स करके बताओ नीचे समय क्या है। हमारे देश में एक सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। कुछ लोग इसको एक असफल क्रांति बताते हैं, लेकिन मैं इसको एक सफल क्रांति मानता हूं। भले ही हमने अंग्रेजों को नहीं खदेड़ा हो, लेकिन उस समय से हम एक यूनिटी बनना शुरू कर दिया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले भारत देश अलग-अलग टुकड़ों में बटा हुआ था। कोई झांसी, कोई नागपुर, कोई क्या, कोई क्या, छोटी-मोटी रियासतों में। लेकिन यहां से हमारे देश में नेशनलिज्म पैदा हुआ, राष्ट्रीयता एक साथ जुड़ना शुरू किया। अब ये चीज मैं आपको क्यों समझा रहा हूं, ये इस चीज को समझो। इस चीज को इसलिए समझा रहा हूं कि भारतेंदु काल 1800 लेकर कब तक, 1850 से लेकर 1900 तक माना जाता है।
जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों ने भारतीय क्रांति का दमन कर दिया था, डर का माहौल बना दिया था, पूरी तरह से लोग डरा दिए थे, दमन कर दिया था, बुरी तरह से कुचल दिया था क्रांति को। उस समय अठारह सौ सत्तावन से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी का राज्य था भारत पर। अब आप कहोगे गुरुजी आप हिस्ट्री क्यों पढ़ा रहे हो? इतिहास सर्वथा है, सब जगह इतिहास है, समझते जाओ, बस बात समझने की है, रटाने वाला अपने जीवन में कोई काम नहीं है, बात समझाने वाली है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का राज्य था, लेकिन अठारह सौ क्रांति, अठारह सत्तावन की क्रांति के भारत में भारत में क्राउन का शासन आ गया। क्राउन का शासन मतलब किसका शासन आ गया? जो अभी थोड़े दिन पहले जो आ, महारानी की मृत्यु हुई है, यानी क्राउन का शासन, यानी डायरेक्ट ब्रिटेन की महारानी का शासन भारत देश में लागू हो गया। तो भारत देश के कुछ लोगों को लगा कि अब हालात बदल जाएंगे, राज राजेश्वरी आ गई है अब। तो उस समय का साहित्य उसी के अनुसार लिखा गया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अगर भारतेंदु काल को अगर आप देखोगे तो इस काल में राजभक्ति और राष्ट्रभक्ति को साथ-साथ लेकर चला गया। देखो, एक लॉजिक समझाने की कोशिश कर रहा हूं और मेरी क्लास हमेशा लॉजिक पर बेस रहती है। क्या बात होने लगी? राजभाषा और राष्ट्रभाषा भक्ति की। यहां पर साथियों अंग्रेजों की तारीफ के साथ-साथ हमने उनकी थोड़ी-थोड़ी बुराई शुरू करनी थी। यानी अंग्रेजों की तारीफ डायरेक्ट रूप से हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि हम अंग्रेजों का डायरेक्ट रूप से विरोध करें। जैसे कि अंग्रेजी राज सुख साज सजय अति भारी, क्या पंक्ति आती है कि अंग्रेजी राज में सब सुख शांति समृद्धि है। अंग्रेज राज सुख साज सजय अति भारी और पैधन विदेश चली जात ये अति ख्यारी। लेकिन भारत का जो धन बाहर जा रहा है ये अखरता है, लेकिन अंग्रेज के राज में मस्त चीज है, डर था। यानी कि यहां के साहित्य पर इस क्रांति का प्रभाव था। 1900 से लेकर 1920 तक द्विवेदी काल आ गया। अगले 50 साल में चीजों में बदलाव हुआ और ये जो मेंटलिटी थी राजभक्ति राष्ट्रभक्ति की, इसको हमने छोड़ दिया और फिर हम एक अलग डायरेक्शन में चल दिए। छायावाद में हम अलग डायरेक्शन में आ गए, प्रयोगवाद प्रगतिवाद में हम अलग चीजों में आ गए। यानी कि काल विभाजन सिर्फ एक समय का विभाजन नहीं है, पूरी सोच का विभाजन है, पूरे एक आयाम का विभाजन है। जैसे सबसे पहले आप मुझे यह सवाल बताओ कि प्रयोगवाद और प्रगतिवाद में से पहले क्या आता है? प्रगतिवाद या प्रयोगवाद में सबसे पहले क्या आता है, मुझे ये कमेंट्स करके बताओ आप लोग, फिर आगे बढ़ूंगा।
तो हम यहां पर एक एक काल का विभाजन करेंगे एक सोच के अनुसार, एक वाद के अनुसार। भाई जो चीज भारतेंदु काल में हो गई है ना, वो छायावाद में नहीं होगी, ताकि हम छायावाद की एक ही पंक्ति पढ़कर तुरंत आइडिया लगा लेते हैं कि ये छायावाद की पंक्ति है, ना कि भारतेंदु। तो भारतेंदु और छायावाद में यह अंतर है। प्रगतिवाद और प्रयोगवाद में भी अंतर है। जहां पर प्रगतिवाद या प्रयोगवाद आपसे बात कर रहा था, गरीबों की बात कर रहा था, वही प्रगतिवाद में उनको एकल व्यक्तित्व की बात करना शुरू कर दिया। आइए अब चीजों को बड़े विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, विस्तार समझने की कोशिश करते हैं। भाई LOKESH11 कोड लगा लेना Unacademy पर। अब विस्तार से बात करते हैं। LOKESH11 कोड लगा लेना। अब आपके मन में आ रहे हमको प्लस क्लास ज्वाइन करनी है, पर कैसे करनी है? देखो, सबसे पहले अगर आप फुल फुल अच्छी तरीके से ज्वाइन करना चाहते हो प्रत्येक चीज दिसंबर 2022 और जून 2023 के लिए, तो बेटा सबसे पहले Unacademy का ये ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद में यहां पर आपका मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, फुल नेम लिखना पड़ेगा, एंटर। ये पहले दिन की बात कर रहा हूं, पहले दिन मेल आईडी डालकर स्टेट को सिलेक्ट करना, ओटीपी आएगा जो डालना है मोबाइल पर, और यहां पर कंपटीशन एग्जाम पर क्लिक कर देना है। कर दिया। आपको यहां पर nta ugc net को सिलेक्ट कर लेना है, हिंदी सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और फिर गेट Subscription पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट Subscription पर क्लिक करोगे आपके सामने दो चीजें आएंगी, प्लस और आइकॉनिक। अब मैं समझा देता हूं प्लस और आइकॉनिक में क्या अंतर है। प्लस में आपको क्या लाभ मिलेगा, पूरा पेपर वन दस के दस यूनिट मिलेंगे, पूरा फुल कॉन्सेप्ट तरीके से। इसके अलावा पूरा hindi sahitya मैं खुद पढ़ाता हूं, दोनों चीजें हिंदी मीडियम में। इसके अलावा इन सबके नोट्स मिलेंगे आपको, कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, मैं अपने खुद के नोट्स देता हूं, आपको कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं, मैं खुद के नोट्स देता हूं। आपको पूरे नोट्स मिलेंगे और सारी क्लासेज लाइव होंगी जो वर्तमान में चल रही हैं। फीस देख लेते हैं, आप बारह महीना या चौबीस मंथ का कोई एक ज्वाइन कर लेना, एड ए रेफरल कोड में LOKESH11 लगाकर अप्लाई कर देना। जैसे आप LOKESH11 कोड लगाओगे, जो भी डिस्काउंट ऑफर चल रहा होगा यहां पर लग जाएगा तुरंत, और आप पेमेंट कर देना डेबिट कार्ड, ईएमआई, यूपीआई से। ओके महाराज, इस चीज का आप ध्यान रखना, रेफरल कोड में आपको LOKESH11 लगाना है। LOKESH11 कोड लगाकर रेफरल कोड में आपको LOKESH11 लगाना है और अप्लाई कर देना है। ओके, ये पेपर वन और पेपर टू कंप्लीट हमारा यहां पर हो जाएगा। तो ये है पूरा तरीका, इसमें सारी चीजें आपको लाभ मिलेगा बहुत ज्यादा। अब आते हैं और hindi sahitya को समझते हैं। आपको इस समय पीपीटी दिखाई दे रही है गाइज?
hindi sahitya को समझने और पढ़ने के लिए हमको सबसे पहले एक चीज देखनी पड़ती है, वो है साथियों शक संवत और विक्रम संवत। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि hindi sahitya को जब हम पढ़ने जाते हैं, कहीं शक संवत लिख रखा है, कहीं विक्रम संवत लिख रखा है और कहीं ईस्वी लिख रखी है। चलिए आज हम इसको अच्छी तरीके से समझ लेते हैं, शक संवत और विक्रम संवत क्या है। साथियों इस समय 2022 चल रहा है। अगर 2022 में हम 57 जोड़ दें, विक्रम संवत चला है साथियों राजा विक्रमादित्य के वहां से, राजा विक्रमादित्य के से चला है कि यहां से जाकर हमारी जो हमारी जो पब्लिक है वो सुख समृद्धि के साथ रहेगी। और वो शक वंश से चला है राजा कनिष्क, शक संवत राजा कनिष्क के समय से चला है, ध्यान रखना। और ये विक्रम से। अगर हम मौजूदा समय में, अगर हम मौजूदा समय में अगर 57 जोड़ देते हैं तो साथियों हमारा शक संवत निकल कर आ जाएगा, विक्रम संवत निकल कर आ जाएगा। यानी वर्तमान में विक्रम संवत 2069 चल रहा है। hindi sahitya को पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए यह भी जरूरी है। इस समय वर्तमान में अगर हमने विक्रम, विक्रम मतलब विक्ट्री, विक्रम मतलब विक्ट्री, विक्ट्री मतलब प्लस। ध्यान से सुनो, ट्रिक बता रहा हूं याद करने की ट्रिक। विक्रम मतलब victory, Vikram victory, Vikram victory, victory victory, Vikram victory, Vikram victory, यानी विक्ट्री, विक्रम मतलब विक्ट्री यानी जीत। अगर हम इसमें 57 जोड़ देंगे तो हमारा विक्रम संवत निकल कर आ जाएगा। बात समझ लग गई सबको? राइट। शक संवत, शक का मतलब जानते ही हो, कोई नायक है हमारा और कोई हमारी नायिका है या पति पत्नी है, एक दूसरे पर शक करते हैं। अगर हम शक करते हैं तो अपने व्यक्तित्व को कम करते हैं। अगर हम शक कर रहे हैं किसी पर या कोई हम पर शक कर रहा है तो कहीं ना कहीं हमारी इज्जत को खो रहे हैं हम लोग, जाहिर सी बात है। शक का मतलब होता है माइनस, यानी कि अगर मौजूदा समय में से अगर हम 78 माइनस कर देंगे तो साथियों हमारे को मिल जाएगा, हमारा क्या मिल जाएगा इस समय 44 या शक संवत मिल जाएगा। तो वर्तमान में जो शक संवत चल रहा है वो चल रहा है उन्नीस सौ बयालीसवां संवत, चौवालीसवां शक संवत चल रहा है इस समय। क्या साथियों, चौवालीसवां शक संवत इस समय, माफ करना माफ करना माफ करना, हाँ चौवालीसवां शक संवत इस समय चल रहा है। अब आपने ईस्वी संवत, विक्रम संवत और शक संवत जान लिया होगा। अब आपके सवाल मन मारे सर ईस्वी क्या है? ईस्वी चल रही है इस समय 2022, ईसा मसीह के जन्म से ईसवी संवत की शुरुआत हुई है और ईसा मसीह के जन्म से पूर्व को ईसवी पूर्व कहा जाता है और ईसा मसीह के जन्म के बाद को ईसवी कहा जाता है। ठीक है, अब यहां आपको कभी भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बात समझ लगनी है साथियों आपको? मैं सबके कमेंट्स देख पा रहा हूं, मेरे सामने मोबाइल रखा हुआ है, मैं बस नाम नहीं ले रहा हूं आपका, वो बात अलग है, पर मैं कमेंट्स आपके सबके देख पा रहा हूं। नीचे आप लोग एक काम करो, नीचे बाद में इस क्लास को देखते जा रहे हैं, वो इसका कमेंट्स करते रहे। आपको इस समय स्क्रीन दिखाई दे रही है, अगर नहीं भी दे रही होगी तो मैं आपको बोल बोल कर समझा दूंगा कि मैं आपको बतलाना क्या चाह रहा हूं। hindi sahitya ka itihas का काल विभाजन। सबसे पहले हम आदिकाल या वीर गाथा काल की बात करते हैं। सबसे पहले हिंदी साहित्य में क्या आता है? आदिकाल या वीर गाथा काल आता है। अगर नहीं भी दिखाई दे रहा है तो मैं आपको समझा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, छोटा पॉइंट है ये, है ना, बस समझने वाली बात है कि नोट्स कैसे बनाते हैं। ये दिखने से जरूरत नहीं है, आपको समझना ज्यादा जरूरी है। ठीक है, हम सबसे पहले क्या बात करते हैं, काल विभाजन की बात करते हैं। अब हर कोई काल ना अपनी विशेषताओं के अनुसार चलता है। मैंने क्या कहा, काल विभाजन में समय महत्वपूर्ण नहीं है, काल विभाजन में विचार महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप सभी को पता है, आदिकाल में जो पुराना जो रासो साहित्य है, जैन साहित्य है, बौद्ध साहित्य है, इनके बारे में चर्चा की गई थी। ये एक विचार आपके दिमाग में है, इसको आप आसानी से कर भी लोगे। मेरा काम रहेगा आधुनिक काल को समझाने का, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन आधुनिक काल से आते हैं और आधुनिक काल में ही सबसे ज्यादा आप कंफ्यूज होते हो। तो मैं आपको नोट्स बनाना सिखा रहा हूं कि कैसे हमको नोट्स बनाने हैं। आदिकाल में, आदिकाल में के बाद आया साथियों भक्ति काल। आदिकाल के बाद में भक्ति काल आया और 1350 से 1650 ईस्वी तक रहा। अब यहां आपको समझने की क्या है, भक्ति काल में कई सारी परंपराएं रही। राम का अवधारा, कृष्ण का अवधारा, निर्गुण परंपरा, सूफी परंपरा, ये आप अच्छी तरीके से इनको जानते होंगे, क्योंकि भक्ति काल में आपको इतना कोई ज्यादा संकट नजर नहीं आता। इसके बाद में रीति काल में भी आपने देख लिया होगा, एक तो रीतिबद्ध कवि, रीति सिद्ध कवि और रीति मुक्त कवि। चलिए अब इस परंपरा को भी मैं आपको समझा देता हूं, थोड़ा सा संक्षिप्त में समझाऊंगा, फिर मैं डायरेक्ट आधुनिक काल पर जंप करूंगा, क्योंकि मेरा मेन मकसद आधुनिक काल को समझाना है। सुनिए, एक है रीतिबद्ध कवि। रीतिबद्ध, बद्ध यानी बंधे हुए, रीति मतलब परंपरा, यानी पुराने जमाने से कोई परंपरा आ रही है और उसी परंपरा के अनुसार हमको काम करते जाना है, रीतिबद्ध।
एक होता है रीति मुक्त, उसको कोई मतलब नहीं है दुनिया में क्या हो रहा है, वो अपनी ही धुन में काम करेंगे। और एक होता है रीति सिद्ध, जैसे बिहारी। ठीक है, रीति काल पर इन लोगों को हम अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। हमारा सब सब सबसे बड़ा काम है आधुनिक काल को समझना। अब थोड़ा सा पेन कॉपी निकाल लो ताकि मैं आधुनिक काल को अच्छी तरीके से आपको समझा सकूं, क्योंकि सबसे ज्यादा कंफ्यूजन आपको आधुनिक काल में होता है। आधुनिक काल एक विचार के ऊपर है। मैंने थोड़ी देर पहले कहा था आप लोगों से कि भाई भारतेंदु काल की शुरुआत होती है 1850 से 19 तक। थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया कि उस समय भारत देश में अंग्रेजों का राज था और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का दमन हुआ था। उसी समय अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कुचल दिया गया था। उस समय का जो माइंड सेटअप था कवियों का, लेखकों का, वो डायरेक्ट खुलकर नहीं था। अंग्रेजों का पूरा चक्कर चल रहा था उनके ऊपर। वो लोग क्या करते थे, ऐसी विचारधारा में आ गए जहां पर अंग्रेजों की तारीफ के साथ-साथ अपना पक्ष रखते थे। मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि आ, अंग्रेज राज सुख साज सजय अति भारी और पैधन विदेश चली जाती अति ख्यारी। यानी कि राज राजेश्वरी का यहां पर राज आ गया था। मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले, मतलब अठारह सौ सत्तावन क्रांति तक ईस्ट इंडिया कंपनी का राज था यहां पर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद यहां पर क्राउन का शासन आ जाता है, यानी कि महारानी का डायरेक्ट शासन आ जाता है। सब कुछ महारानी ऑपरेट करेंगी। जैसे ये पता लगा कि अब भारत में महारानी का शासन है, बहुत सारे लोगों ने उम्मीद रख ली कि महारानी तो पता नहीं हमको क्या कर देगी अब हमारा, यानी हमको बहुत अच्छी तरीके से रखेगी, हम तो महारानी के लाडले हैं। लोगों ने उम्मीद बांध ली महारानी से। और आपको पता है कि महारानी जब पहली बार भारत में आई तो उसका तगड़ा स्वागत किया गया था उस समय। ये सब चीजें चल पड़ी थी। नमस्कार भाई, नमस्कार सबको, नमस्कार। अब यहां पर भारतेंदु काल की कुछ प्रवृत्ति सबसे पहले समझो, चाहे वो अंधेर नगरी हो, चाहे भारत दुर्दशा नाटक हो, चाहे उनके निबंध हो, इन सब में अब आपको नोट्स बनाते हुए क्या करना है, एक चीज समझो कि मान लो हमको भारत आधुनिक काल के भारतेंदु काल के नोट्स बनाने हैं तो हमको क्या करना है। इधर देखो, अब सबको कॉपी पेन निकालो, अब जल्दी कॉपी पेन निकालो सबके सब। हिंदी साहित्य केवल हिंदी साहित्य नहीं है, हिंदी साहित्य एक वैज्ञानिक सब्जेक्ट है, ये साइंटिफिक सब्जेक्ट है, ये लिटरेचर विज्ञान होती है पूरी तरीके से, और उसी तरीके से हम समझेंगे तो हमको आएगा। अभी निकालो आप कॉपी पेन निकालो, सबके सब निकालो। सबसे ऊपर लिखो भारतेंदु काल, सबसे ऊपर लिखो भारतेंदु काल, लिखो अभी लिखो, एक रफ बना लो, भले बाद में लिख लेना। भारतेंदु काल लिखो, नोट्स बनाना सिखा रहा हूं ना। भारतेंदु काल, भारतेंदु काल के सामने लिखो 1850 से लेकर 1900 तक, ऐसे लिख दो और एक ऐसे लाइन खींच दो, खींच दी, बना दिया। अब सबसे महत्वपूर्ण बात हमको कैसे क्या करना है, कोई भी काल होता है, अगर मैं एक नया पन्ना जोड़ दूं क्या इसमें, हाँ नया पन्ना जोड़ लिया, ये जोड़ लिया। अब यहां पर रुको, एक बार कलर भी यहां पर यहां लिख देता हूं ताकि एक अलग पन्ने में आ जाए। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, भारतेंदु काल लिखना है। 1850 से लेकर 1900 तक। अब ये मत सोचना गुरुजी इसको तो हम जानते हैं, जानते होंगे भाई आप तो ज्ञानी हो, मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूं वो समझो आप। भारतेंदु काल में आपको समझना क्या है, सबसे पहले इसके मुख्य मुख्य लोगों के नाम लिखो। भारतेंदु काल में कौन कौन लोग थे? एक तो स्वयं भारतेंदु थे, चलो ठीक है, इसमें स्वयं क्या थे, आप देख क्रम वाले, आप कहते हो ना गुरुजी हमको क्रम वाले क्वेश्चन याद नहीं होते, आपको क्रम वाले क्वेश्चन याद होंगे। सबसे पहले हमने लिख लिया भारतेंदु, उसमें लिख लिया बालकृष्ण भट्ट, राइटिंग पर मत जाना, फिर लिख दिया प्रताप नारायण मिश्र। आपको ऐसा लिखने के बाद देखो ध्यान सुनिए, हमने लिख लिया भारतेंदु, प्रताप नारायण मिश्र। हमको ऐसा लिखने के बाद क्या करना है, हमको इस प्रकार से लिखने के बाद हमको क्या करना है, इस चीज का ध्यान रखना। इस चीज को इस तरह से लिखने के बाद हमको करना है कि इनका समय इसके सामने लिखना है और इन तीनों की कोई कोई मुख्य कृति, ज्यादा नहीं, सबकी सब नहीं, जैसे कि कुछ कुछ याद करो, जैसे कि ये लगा लो कि भाई जो प्रताप नारायण मिश्र उसने कौन कौन सी मुख्य कृति लिखी। देखो मैं एक चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं, वो, वो हर, हर काल में आपको करनी है, चाहे भारतेंदु हो, चाहे द्विवेदी हो, चाहे छायावाद हो, चाहे प्रयोगवाद हो, चाहे प्रगतिवाद हो, चाहे एकविता हो, चाहे सहकविता हो, चाहे आधुनिक काल हो। ये एक, एक सेटअप बनाकर चलना है हमको इस तरीके का। क्या बनाकर चलना है, एक इस प्रकार के एक सेटअप बनाकर हमको चलना है कि हमको ये सब करना है। हाँ गाइस, इस प्रकार से अगर क्या करेंगे, हमने प्रताप नारायण की मतलब दो कृति प्रताप नारायण की लिख ली, दो कृति मतलब बालकृष्ण भट्ट की लिख ली, और दो तीन कृति मतलब आप लोग जानते होंगे इसकी लिख ली, किसकी, भारतेंदु की। आपको पता है कि भारतेंदु काल नाटक के लिए भी जाना जाता है और निबंध के लिए भी, इन दोनों के लिए, निबंध के लिए और भारतेंदु नाटक, ये, ये सब जाने जाते हैं।
तो हमको काल विभाजन इसी तरीके से करना है कि भारतेंदु नगरी, भार-, भारतेंदु हरिश्चंद्र का भारतेंदु नगरी, दुर्दशा और इनके निबंध पत्रिकाओं के बारे में हमको यहां पर लिखना है। अब सुनो मेरी बात, और कौन-कौन प्रसिद्ध लोग हुए थे आ, भारतेंदु काल में? एक हुए थे श्रद्धाराम फुलेर-, फुलेरी, इन्होंने भागवती, इन्होंने बहुत सारे अच्छे अच्छे उन चीजों को लिखा है। श्रद्धाराम फुलेरी, जिन्होंने ओम जय जगदीश हरे की आरती लिखी। ऐसी कुछ कुछ चीजें याद कर लो। देखो मैं आपको एक उदाहरण देकर चीजों को समझाने की कोशिश करूंगा। कोई एक गांव है, मान लो चार पांच गांव है, मान लो आपके गांव के आसपास चार पांच गांव है और आपसे यह कह दिया गया कि कौन कौन से गांव में कौन कौन से व्यक्ति रहते हैं। अब मान लो ये तो है नहीं कि तुम चार पांच गांव आसपास रहते, चार पांच गांव के प्रत्येक व्यक्ति का नाम याद करोगे, ये तो पॉसिबल भी नहीं है। अगर आप प्रत्येक वोटर आईडी, वोटर लिस्ट निकलवा कर अगर प्रत्येक व्यक्ति का नाम याद भी करोगे ना, तुम भूल जाओगे। अच्छा तरीका क्या रहता है, उन चार पांच गांवों में से मुख्य मुख्य जो व्यक्ति हैं, चार पांच चार पांच, उनका नाम याद रखें। जैसे किसी ने कहा कि यार गजेंद्र कहां का रहने वाला है, तो यार तुरंत कह दोगे यार फलाने गांव का रहने वाला गजेंद्र तो, अरे वो स-, वो फलाना सरपंच है, अरे वो हाँ वो फलाने प्रोफेसर, उनके गांव का गजेंद्र, हाँ उनके गांव का गजेंद्र। यही है साहित्य। हमको पूरी चीजों को लेकर आगे नहीं बढ़ना है कि भाई पूरा सर पर लाद दिया बोझा, अब तो पिचक ही रहे हैं, डेट याद नहीं हो रही, ऐसे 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 पिचक गए, डेट याद नहीं हो रही। ना भाई, नहीं करना ना ऐसे, ऐसे करना ही नहीं है। हमको क्या करना है, जैसे क्रम के क्वेश्चन आते हैं, क्रम वाले क्वेश्चन आते हैं, क्रम वाले क्वेश्चन में क्या करते हैं, कुछ व्यक्ति ऐसे आते हैं जो बहुत प्रमुख होते हैं और कुछ व्यक्ति ऐसे ऐसे आते हैं जो प्रमुख नहीं होते। तो हमको प्रमुख प्रमुख याद करेंगे तो फिर मिलान हो जाएगा वहां पर। ये, ये विज्ञान है, hindi sahitya पूरा विज्ञान है, ये समझो आप। तो अब हमने क्या किया, हमने क्या किया कि साथियों हमने मुख्य मुख्य लोगों को याद किया है ना। तो हमको मुख्य मुख्य लोगों को याद करना है ताकि उनको कंठस्थ करना है, ताकि उनको हम कभी ना भूलें, और उनसे लिंक करके फिर हम और लोगों को याद कर लेंगे। अब आ जाओ आगे बढ़ते हैं। ओके, श्रद्धाराम फिलौरी ने जैसे लिखा भागवती, ओम जय जगदीश हरे लिखा, और श्रीनिवास दास ने परीक्षा गुरु लिखा। तो हमने भारतेंदु, हमने क्या पढ़ रहे थे अभी, भारतेंदु काल पढ़ रहे थे, भारतेंदु काल के प्रमुख प्रमुख लोगों के नाम लिख रहे थे। अब लिख लो नीचे, श्रद्धाराम फिलौरी भागवती लिखा, ओम जय जगदीश हरे की आरती लिखी, श्रीनिवास दास ने परीक्षा गुरु लिखा। ये कुछ प्रमुख प्रमुख लोगों को लिखना है हमको यहां पर। और उसके बाद में साथियों हमारा आ गया द्विवेदी युग। ऐसे नोट्स बनते हैं, ये छापने हैं दिमाग में, ये वर्गीकरण है, ये छापना है। इतना याद कर लोगे ना तो फिर तो ये लगा लो आग लगा दोगे आप। मुझसे वादा करो इसी क्लास के माध्यम से कि गुरुजी कितने भी बार हम जो आप कह रहे हो ना उस तरीके से नोट्स बनाना शुरू करना है मुझे। बताओ मुझे, ऐसे बोलो भाई यार मैंने खुद ने पीएचडी किया है, अगर मैं आपको, अ, थीसिस दिखा देता हूं, रुक जाइए। आज चलती हुई क्लास में ये भी कारनामा कर ही लेते हैं।
साथियों, इस समय आपको दिख रहा होगा मेरा थीसिस, पहली बार ये दिखा रहा हूं। ये मेरे net JRF के सर्टिफिकेट है, अगर आप इसमें देख पा रहे होंगे तो, मुझे पता नहीं कैमरा दूर लग रहा, दिख रहा कि नहीं दिख रहा। ये मेरा नेट का सर्टिफिकेट है और ये मेरा पहली बार जो जेआरएफ हुआ था उसका सर्टिफिकेट है। मैं कई बार net जेआरएफ क्वालिफाइड हूँ। ये साथियों मेरी पीएचडी की थीसिस है जो आपको इस समय दिखाई दे रही होगी और बहुत मेहनत से ये चीजें आती हैं, आप यकीन मानो इतनी भारी है कि इसको मैं इतनी हाथ में उठाकर भी नहीं रख सकता, लगातार दस मिनट तक नहीं रख सकते, आप भी नहीं रख सकते, इतना भारी पुस्तक है ये। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि इन सब चीजों पर मैं कैसे पहुंचा हूं। मैंने बहुत ज्यादा पढ़ने में विश्वास नहीं रखता हूं, मैं बहुत ज्यादा पढ़ाने में भी नहीं रखता हूं। मैं एक ऐसा व्यक्ति हूं जो कॉमन सेंस के आधार पर बहुत सी चीजों को सॉल्व करता हूं। मैं चीजों को लिंक करके पढ़ता हूं, मैं एक बार चीजों को वैज्ञानिक तरीके से पढ़ता हूं और चीजें बहुत जल्दी याद हो जाती हैं। मैं कभी भी सर पर ऐसा नहीं, बहुत ज्यादा चीजें नहीं रखता हूं। लिमिटेड चीजें पढ़ो, लेकिन लिमिटेड चीजों में स्ट्रांग हो जाओ आप। हमको उसी तरीके से पढ़ाई करनी है अपनी। ओके गाइज, सुन पा रहे हो आप मुझे? इसके बाद में आता है द्विवेदी काल। तो सबसे पहले काल की विशेषता मैंने आपको बचा, बता दी है कि भारतेंदु काल में काल की विशेषता क्या थी। अंग्रेजों से हम डरे हुए थे और हम किसी भी प्रकार के आंदोलन करने से बच रहे थे। धीरे धीरे समय बचा, अठारह सौ पिचासी में भारत में ए ओ ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना कर दी और वहां से लामबंद होना हमने फिर से शुरू किया। द्विवेदी काल में द्विवेदी जी ने उस समय भाषा को लेकर काफी चीजें में सुधार किया। उसमें मैथिली शरण गुप्त हैं द्विवेदी काल में, सुन लो, मैथिली शरण गुप्त, हरिऔध, महावीर प्रसाद द्विवेदी, हरिऔध ने प्रिय प्रवास लिखी। देखो मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं, आपने, आप लिखो भाई, अब मुझे लिखो, अब द्विवेदी युग लिख लो आप, भारतेंदु के बाद में द्विवेदी काल लिख लो, भारतेंदु के बाद में द्विवेदी काल हेडिंग डाल लो। द्विवेदी युग में हेडिंग कार्ड डालने के बाद में द्विवेदी में नीचे लिखो, एक तो सबसे पहले कौन थे, महावीर प्रसाद द्विवेदी, ये मुख्य थे, लिखो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। इनका समय काल क्या रहा है आप इसमें लिख देना, समय काल क्या लिख देना, नोट्स में लिख लेना, ऐसे नोट्स में लिख लेना। इसके बाद में साथियों गुप्त जी थे, इनके साथ में इसमें क्या थे, गुप्त जी थे, द्विवेदी युग में गुप्त जी थे। और साथियों हरिऔध, हरिऔध थे, हरिऔध, इन्होंने प्रिय प्रवास लिखा था, ध्यान रहे। ऐसे आपको क्या करना है, मैंने चार पांच नाम लिखने हैं जो मुख्य मुख्य हैं उस काल के, उस काल के जो प्रमुख लोग हैं उन चार पांच लोगों के नाम लिखने हैं और उनकी एक दो दो तीन तीन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक का नाम लिखना है साथ में, जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है उसका नाम लिखना है।
देखो, जो भी व्यक्ति जो फुल तरीके से पढ़ना चाहते हैं उनको मेरा पढ़ना पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, तो Unacademy पर मेरी प्लस क्लास ज्वाइन कर लेना। वहां पर कुछ फीस लगेगी आपको, लेकिन यकीन मानो जेआरएफ आपका पक्का हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। और 2022 दिसंबर और 2023 जून के लिए इस समय बैच स्टार्ट हो गए हैं। आपको क्लियर देखना नहीं है, डिस्प्ले आपको नहीं देखनी है, मेरी बात सुननी है केवल। अब महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में क्या था कि द्विवेदी युग में लोगों ने थोड़ा सा ध्यान हटा लिया और एक अलग प्रकार का युद्ध छिड़ गया था हिंदी साहित्य के अंदर। ब्रज भाषा का बहिष्कार। क्या छुट गया था? ब्रज भाषा का बहिष्कार का युद्ध छिड़ गया और इसकी शुरुआत भारतेंदु काल से ही हो गई थी। गद्य भाषा के विकास की परंपरा चल निकली थी कि सब लोग गद्य भाषा को आगे बढ़ाना चाह रहे थे। लेकिन भारतेंदु काल में यह चक्कर था कि गद्य के लिए तो हिंदी खड़ी बोली का प्रयोग होने लग गया था, लेकिन पद्य के लिए कोई लैंग्वेज नहीं थी और पद्य के लिए अभी भी ब्रज भाषा का प्रयोग हो रहा था। द्विवेदी युग में आते आते गद्य और पद्य, गद्य एंड पद्य दोनों के लिए आपकी खड़ी बोली का इस्तेमाल होने लग गया, हिंदी का इस्तेमाल होने लग गया, है ना, यहां पर। और यहां पर एक प्रकार की स्वच्छंदतावादी धारा भी चल निकली थी। इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि द्विवेदी युग के को हम किस प्रकार से तैयार करेंगे। द्विवेदी युग के बाद में आ जाओ छायावाद के बारे में, जो एक रहस्यवाद का काल है। और जो साथियों छायावाद, उस लिखो ऊपर हेडिंग में लिखो नंबर 3 छायावाद, लिखो ऊपर छायावाद 1920 से लेकर 1936 तक लिखो और लाइन खींचो नीचे, नोट्स बनाओ, ऐसे सबको नोट्स बनाने हैं। छायावाद 1920 से लेकर 1936। अब हमने वही काम करना है हमारा, हमको वही काम करना है कि छायावाद के प्रमुख प्रमुख लोगों को लिखना है। छायावाद के प्रमुख लोग कौन हो गए? निराला हो गए, प्रसाद हो गए, महादेवी वर्मा हो गई, सुमित्रा नंदन पंत हो गए। ये साथियों छायावाद के कुछ मुख्य नाम हैं। अब छायावाद की विशेषता भी समझ लो। छायावाद में प्रकृति चित्रण किया गया है, रहस्यवाद की बात हुई है, फैंटेसी की बात हुई है, फैंटेसी की बात हुई है, रहस्यवाद की बात हुई है और प्रकृति चित्रण यहां पर किया गया है। ब्रह्मा विष्णु महेश के रूप में सुमित्रानंदन पंत, निराला जी को यहां पर प्रस्तुत किया गया है। आइए और अधिक जानकारी इसके बारे में हम ले लेते हैं।
सबसे पहले आप लिखो यहां पर निराला। निराला का समय काल क्या है यह आपको यहां पर लिखना है। निराला की कुछ प्रमुख कृतियों के नाम लिख लो, प्रमुख, ज्यादा नहीं, दो तीन, केवल दो तीन, ज्यादा नहीं, नोट्स में ज्यादा नहीं निकला, कचरा नहीं इकट्ठा करना। मैं एक प्रारूप बता रहा हूं आपको, क्या प्रारूप क्या है हिंदी साहित्य का, ठीक है। अब देखो, अब आपको लग रहा होगा कि यार भारतेंदु काल में, इधर देखो मैं तुम्हारे पास आ गया हूं, बिल्कुल पास आ गया हूं। आप लोगों को ये लग रहा होगा कि यार भारतेंदु काल में जो जिस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था कि पैदन विदेश चली जात अति ख्यारी, है ना, ये लिखा जा रहा था भारतेंदु काल में। लेकिन आपको लग रहा है कि यार द्विवेदी काल में उस तरीके का साहित्य नहीं लिखा गया, और हमने निराला जैसे छायावाद में भी उस तरीके का साहित्य नहीं लिखा गया। यानी कि एक प्रकार की सोच है वो एक काल तक ही सीमित है, आगे अलग प्रकार की सोच के बाद अलग प्रकार का वो लिखा गया था। किसी व्यक्ति ने, ने ये नहीं लिखा था कि अंग्रेज राज बहुत अच्छा है, छायावाद में नहीं लिखा होगा इस चीज। इसलिए हमको एक वाद और विचार के साथ आगे बढ़ना है, कालखंड इसे ही कहते हैं, और हमको कालखंड को विचार के अनुसार बांटना है, समझे। देखो, भारत देश की दो सबसे बड़ी नेशनल पार्टी हैं, भारतीय जनता पार्टी और भारतीय कांग्रेस पार्टी। दो देश की सबसे बड़ी नेशनल पार्टियां हैं। वोटर एक ही हैं हिंदुस्तान के लोग, आप हम सब मिलकर वोटर हैं, विचार के अनुसार वोट देते। किसी को बीजेपी की आइडियोलॉजी अच्छी लगती है तो बीजेपी को वोट देता है, किसी को कांग्रेस की आइडियोलॉजी अच्छी लगती है तो कांग्रेस को वोट देता है, या फिर क्षेत्रीय पार्टियों के लगते हैं क्षेत्रीय पार्टियों को वोट देते हैं। बात विचार की कि जो काम ये पार्टी कर रही है वो पार्टी दूसरी नहीं करेगी। यही काम हमारे काल विभाजन में होता है कि जो काम छायावाद में हुआ ना वो काम भारतेंदु काल में नहीं हुआ, और जो काम भारतेंदु काल में हुआ वो छायावाद में नहीं हुआ। आप लॉजिक को समझने की कोशिश करो, हिंदी प्योर लॉजिक पर बेस्ड है, पूरी तरीके से हिंदी लॉजिक पर आधारित है। मैं खुद इसी लॉजिक के आधार पर कई कई बार जेआरएफ क्वालिफाइड हूं, और मेरे हर बार सैकड़ों विद्यार्थी जेआरएफ करते हैं, ये आपको पता ही है। हर बार सैकड़ों विद्यार्थी जेआरएफ पास करते हैं मेरे पढ़ाए हुए। आगे आते हैं मूव। हमने यहां पर सबसे पहले निराला, निराला का समय लिखा, निराला की एक दो कृतियों के नाम लिख दिया, राम की शक्ति पूजा लिख दी, कुकुर मुक्ता लिख दी, ऐसे हमने एक दो उनकी कृतियों के नाम लिख दिए और उनके सन भी लिख दिए ताकि हमको कृतियों के नाम पता लग जाए कि यार कुकुर मुक्ता कब लिखी गई, राम की शक्ति पूजा कब लिखी गई, मैं तोड़ती पत्थर इलाहाबाद की सड़कों पर कब लिखी गई। एक छोटा सा तीन चार लाइन में आ गया, ठीक। इसके बाद में मान लो हमने प्रसाद जी लिख दिए, इसके बाद हमने क्या लिख दिया, प्रसाद लिख दिए।
प्रसाद का समयकाल लिख दिया और प्रसाद की रचनाओं के बारे में लिख दिया, कामायनी लिखा उन्होंने, गबन उपन्यास लिखा, ऐसी चीजें हमने यहां पर डाल दी, बराबर। मान लो हमने पंत जी को लिख दिया यहां पर, पंत जी, हमने यहां पर पंत जी के अलावा और कि महादेवी को लिख दिया। अब आपको क्या फर्क पड़ा? इससे आपको आइडिया आ गया है कि भाई भारतेंदु काल में प्रताप नारायण मिश्र था, बालकृष्ण भट्ट था, है ना, प्रेम घन था, क्या छायावाद में निराला है, महादेवी वर्मा है और पंत जी हैं, प्रसाद हैं। ये आइडिया आ गया आपको, है ना। अब जब भी आप कभी भी एग्जाम दोगे, आपके मन में आपको चीजों को समझना आपके लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा इस समय गाइस। इस समय चीजों को समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा कि यार हमने उस काल में ये ये लोग हैं। अब अब देखो कई बार क्या आता है, क्रम वाले सवाल पूछे जाते हैं आपसे, और क्रम वाले सवाल में उन्होंने बहुत सारे लोग दे दिए, लेकिन हमको पता है कि यार ये व्यक्ति ना भारतेंदु काल का है, तो उसको सबसे पहले डाल दो। ये व्यक्ति ना यार प्रयोगवाद है, उसको लास्ट में डाल दो। एक चीज से चारों तरफ चीजें निकलती हैं, एक चीज के इर्द गिर्द ही चीजें घूमती हैं हमेशा। एक चीज समझो, आपने एक चीज ये याद कर ली, एक चीज ये याद कर ली, एक चीज ये कर ली, एक चीज ये कर ली, एक चीज ये, आपने ये ये चीजें याद कर ली ना, तो ये सब चीजें आगे बढ़ती जाएंगी और ये चीजें आपस में जुड़ती चली जाएंगी। ये देखो आप आपस में जुड़ जाएंगी, सारी चीजें आपस में जुड़ जाएंगी। नॉलेज यही है, वैज्ञानिक तरीके से पढ़ने का यही मजा है। आप चीजों को लिंक करना सीख जाओगे और जैसे ही आपने लिंक करना सीख गए आप बेड़ा पार हो जाओगे। मैं खुद पीएचडी क्यों हूं, इतनी कम उम्र में कॉलेज यूनिवर्सिटी में क्यों पढ़ाया मैंने? रीजन यही है कि मेरी वैज्ञानिक मेथड, कि मैं हिंदी को भी लिटरेचर को भी वैज्ञानिक तरीके से पढ़ता हूं और मैं बहुत ज्यादा नहीं पढ़ता हूं। मुझे बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना अच्छा लगता और ना ही बहुत ज्यादा पढ़ाना अच्छा लगता। कम पढ़ो, बेहतर पढ़ो। एक बार में ऐसा पढ़ो कि आपके दिमाग में छप जाए, कभी दोबारा उसको पढ़ने की आवश्यकता ही ना पड़े। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं गाइस? कमेंट्स करते जाओ। क्या मेरी बात से सहमत है? आपको सब कुछ चीजें समझ आ रही है? नोट्स बनाना सीख रहे हो, कैसे नोट्स बनाने हैं, समझ लग रही है? ग्रेट, सब लोग कमेंट्स करो। अब हमने इस तरीके से छायावाद को समझा दिया। छायावाद के उत्तर में आया था साथियों हालावाद। आपने बच्चन जी का नाम सुना है, हरिवंश राय बच्चन। आपको क्या लगता है हरिवंश राय बच्चन का नाम हरिवंश राय बच्चन है? इधर देखिए, क्या आपको लगता है सरनेम इनका बच्चन है? तो आपको गलत लगता है। हरिवंश रॉय बच्चन का सरनेम बच्चन नहीं है, ये इनका एक साहित्यिक नाम है। जैसे बद्री नारायण प्रेमघन, सच्चिदानंद अज्ञेय, इसी तरीके से ये इनका क्या है साथियों, एक पेड़ है। अब आपको लग रहा होगा गुरुजी हरिवंश रॉय इनका नाम है, रॉय सरनेम है। आपको लग रहा है कि रॉय सरनेम है, यह भी आपको गलत लग रहा है। हरिवंश राय बच्चन का जो सरनेम है वो है श्रीवास्तव। क्या है साथियों? श्रीवास्तव। इनका सरनेम है श्रीवास्तव, हरिवंश रॉय श्रीवास्तव। अब आपको लगा होगा कि गुरुजी हरिवंश रॉय नाम क्यों रखा है? हरिवंश रॉय के पिता हरिवंश पुराण पढ़ा करते थे। एक एक चीज में के अंदर कहानी छिपी है। हरिवंश के पिता हरिवंश पुराण पढ़ा किया करते थे। क्या पढ़ते थे? हरिवंश राय बच्चन के पिता हरिवंश पुराण पढ़ते थे, इसलिए उन्होंने अपने बच्चे का नाम हरिवंश रख दिया। और उस बच्चे ने बच्चन साहित्यिक नाम रख लिया। जैसे आपको पता है पूजा मैडम है, जैसे कि आपकी आपको पढ़ाती है पूजा मैडम, पूजा कुमारी मीना नाम है उनका नाम, पूजा मैडम आप पढ़ते हो अपने Unacademy का पार्ट है, पूजा नाम है उनका। लेकिन उन्होंने अपना साहित्यिक नाम पुलकी रख लिया है, ये उनका साहित्यिक नाम है। नाम उनका पूजा है लेकिन साहित्यिक नाम उनका पुलकी। इसी तरीके से साहित्यिक नाम बच्चन भी। अमिताभ बच्चन ने श्रीवास्तव सरनेम ना लगाकर बच्चन को सरनेम लगा दिया, तो आपको लगता होगा कि बच्चन सरनेम है, नहीं, श्रीवास्तव उनका सरनेम। हरिवंश राय बच्चन ने उत्तर छायावाद में हालावाद को बढ़ावा दिया। पूर्व चलने से बटोई राह की पहचान कर ले, पूर्व चलने से बटोई राह की पहचान कर ले, राह मतलब रास्ता। तो ये थे साथियों बच्चन जी। इन्होंने मधुशाला लिखी, हालावाद या इसको मौज माल भी कहते हैं। हरिवंश राय बच्चन और शिव मंगल सिंह सुमन, इन्होंने हालावाद को ऊपर काम किया।
उत्तर छायावाद में दो प्रकार की थी, एक तो राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना का दौर आ गया था। आपने सुना होगा सुभद्रा कुमारी चौहान के बारे में, जो महादेवी वर्मा की दोस्त हैं, कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। ये सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा उत्तर छायावाद में। क्या लिखा था? उत्तर छायावाद में सुभद्रा कुमारी चौहान ने ये लिखा था, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा में उत्तर छायावाद। तब आपको एक आइडिया आने लगा है, अब आपको एक आइडिया आ गया है कि भाई भारतेंदु काल में क्या चीज थी, द्विवेदी काल में क्या चीज है, छायावाद में क्या चीज है। क्या आपको एक क्लियर होने लगा गाइस? फिर हम अभी आगे बढ़ूंगा, अभी आगे बढ़ने वाला हूं, आगे बढ़ूंगा और मैं बतलाऊंगा आपको कि किस प्रकार से प्रयोगवाद प्रगतिवाद काम करता है। इतना समझ लग गया हो तो बताइए मुझे, इतना समझ लग गया है क्या? क्या आपको इतना समझ लग गया? आप में से जो भी व्यक्ति मुझसे जुड़ना चाहता है, मैं अभी आपको प्रयोगवाद और प्रगतिवाद, अकविता, इन सब के बारे में और समझाने वाला हूं। दोबारा सुन लो, अभी मैं आपको आगे प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, अकविता, सहकविता समझा रहा हूं। लेकिन बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर आपसे कैसे कांटेक्ट किया जा सकता है। देखो, मुझसे कांटेक्ट करने का एक एकमात्र साधन है ये टेलीग्राम चैनल। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अगर आप में से कुछ बच्चे हैं जो आ, नेट की तैयारी करना चाहते हैं, वो इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से मुझसे संपर्क कर लेना, या फिर पीएचडी में आप चाहते हो कि मैं आपकी हेल्प करूं, कैसे बेस्ट टॉपिक बन चुना जाता है, रिसर्च प्रपोजल कैसे बनाए जाते हैं, सिनॉप्सिस कैसे बनाए जाते हैं, वो इस वाले टेलीग्राम चैनल में इस डिस्क्रिप्शन को जरूर देख लें। सब लोग, मैं आपको थोड़ा समय दे रहा हूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकें, बाद में आप ढूंढते फिरोगे। डॉक्टर लोकेश वाली Unacademy, इसका डिस्क्रिप्शन को आपको जरूर से देखना है। ले लो स्क्रीनशॉट इसका फटाफट से, यहां पर मैं आपको मिल जाऊंगा। और मेरा मोटो ये नहीं है कि मैं आपको केवल जेआरएफ पास करा दूं ना, मैं आपको हर उस जगह पर पहुंचाना चाहता हूं जहां पर आप प्रोफेसर बनोगे। मैं आपको net जेआरएफ भी पास करवाऊंगा, मैं आपको पीएचडी में हेल्प करूंगा, कैसे प्रपोजल बनाते हैं, कैसे सिनॉप्सिस बनाते हैं, इसकी भी मैं हेल्प करूंगा आप लोगों के लिए। इसके अलावा इसके अलावा मैं आपकी हेल्प करने वाला हूं साथियों, किसमें, रिसर्च पेपर कैसे छपवाते हैं, कैसे लिखते हैं। जब तक आप प्रोफेसर नहीं बन जाते तब तक मैं आपके हेल्प करूंगा। तो इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप मुझसे जुड़ सकते हो। Unacademy पर Subscription ले लो, hindi sahitya और पेपर टू दोनों पढ़ाया जाएगा आपको दोनों। फीस ये है जो आपके सामने है, आप कहोगे गुरुजी फीस कितनी है, फीस ये है, मैं आपको बतला देता हूं।
ये फीस है। देखो यहां पर 15,950 फीस दिख रही है, बारह हजार बारह महीने की, लेकिन यहाँ 14,300 के आसपास आपकी फीस लगेगी। देखो यार, अगर देखा जाए तो पूरा hindi sahitya, पूरा hindi sahitya प्लस पूरा पेपर वन, पूरा hindi sahitya और पूरा पेपर वन, पूरा hindi sahitya और पूरा पेपर वन, hindi sahitya और पूरा पेपर वन, ये साथियों पूरा hindi sahitya और पूरा पेपर वन हम लोग कंप्लीट करवाते हैं। अब आप देख लो यार कि बारह तेरह हजार भी फीस लगती है तो हजार रुपए महीने के आसपास आपकी फीस लगेगी। हजार रुपए में आप पूरा कंप्लीट कर लोगे हर महीने के हिसाब से भी। मैथ, रीजनिंग, डीआई सब कुछ मैं आपको सिखाता हूं, हर चीज। तो LOKESH11 कोड लगाना, मार्केटिंग टीम के लोगों का कॉल आएगा आपके पास में, बहुत सारे लोगों का, लेकिन आपको रेफरल कोड LOKESH11 ही लगाना है, तभी जाकर आप मेरी क्लासेज को एक्सेस कर पाओगे। LOKESH11 कोड आपको लगाना है और अप्लाई करना है। अब आ जाते हैं फिर से अपने चीजों के ऊपर। कहां तक थे हम लोग? नए नए बैच स्टार्ट हो गए हैं। ये बैच स्टार्ट हो गया पेपर वन का, जल्दी करो, और ये हो गया पेपर टू का 2022-23 के। लेट हो जाओगे बाद में फिर चीजें छूटेंगी, क्या मतलब। अब हम आ जाते हैं प्रगतिवाद के बारे में। सबसे पहले प्रयोगवाद और प्रगतिवाद में से प्रगतिवाद पहले हुआ था। क्या हुआ था? प्रगतिवाद सबसे पहले हुआ था। अर्चना भी क्लास चल रही है, क्लास के अब यहां पर प्रगतिवाद में क्या था, समय काल था 1936 से लेकर 1943 तक। ये जो समय काल था 1936 से लेकर 43 तक का, इस समय भारत देश में बहुत तगड़े आंदोलन हो रहे थे गांधी जी के नेतृत्व में। बड़े-बड़े वीर क्रांतिकारी इस समय थे, जिनमें भगत सिंह, आजाद, लाल बाल पाल, ऐसे तमाम लोग थे। भारत देश में पुरजोर विरोध हो रहा था अंग्रेजों का इस जमाने में। क्या है ये? प्रगतिवाद। इस समय क्या था साथियों, भारत देश में भुखमरी भी बहुत ज्यादा थी, लोग मर रहे थे भूख से, गरीबी से। तो आपने एक चीज नोटिस की होगी, भारतेंदु काल में हम लोग अपनी दुर्दशा पर रोए, स्थिति पर रोए भारतेंदु काल में। द्विवेदी युग में भाषा का झगड़ा चलता रहा, छायावाद में प्रगतिवाद भी चलता रहा, और साथ के साथ राष्ट्रीय जो कवि थे हमारे मैथिली शरण गुप्त हैं, ये है दिनकर, ये लोग चलते रहे। यानी कि अंग्रे-, अंग्रेजों की खिलाफत भी चलती रही और प्रकृति चित्रण भी चलता रहा।
इन सब चीजों के दौर के बाद एक दौर आता है, वो है प्रगतिवाद। उस समय मार्क्सवाद का बहुत ज्यादा बोलबाला हो गया था, मार्क्सवाद का बहुत ज्यादा बोल, बोल, बोलबाला हो गया था उस समय। मार्क्सवाद कहते हैं क्रांति की बात करते हैं मार्क्सवाद, वर्ग संघर्ष की बात करते हैं मार्क्सवाद। कहते हैं कि दुनिया के सारे मजदूरों एक हो जाओ, खोने के लिए तुम्हारे पास कुछ नहीं है, पाने के लिए सारा संसार पड़ा है। ये कौन कहते हैं? मार्क्सवाद कहते हैं। अब मार्क्सवाद प्रगतिवाद में आने लग गया और यहां पर निराला ने मैं तोड़ती पत्थर जैसी रचनाएं लिखी। मुक्तिबोध, नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल और विलोचन। अब आपको क्या करना है, अब आपको अगली हेडिंग देनी है और लिखना है प्रगतिवाद। आपको अगली हेडिंग देनी है और लिखना है प्रगतिवाद। लिखो, अगली हेडिंग दो और प्रगतिवाद लिखो। लिखो गाइस। हाँ, आप एक अगली हेडिंग दो और लिखो प्रगतिवाद। नंबर चार है क्या साथी? चार है। हाँ, आप अगली हेडिंग दो और अगली हेडिंग में लिखो साथियों प्रगतिवाद। लिखो प्रगतिवाद। प्रगतिवाद का आप समय भी लिख लीजिए, छत्तीस से लेकर तैंतालीस तक का, उन्नीस सौ छत्तीस से लेकर उन्नीस सौ तैंतालीस तक का आप समय लिख लीजिए। लिख लिया? आप यहां पर ब्रैकेट में मार्क्सवाद का प्रभाव लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? मार्क्सवाद का प्रभाव। ये प्रभाव देखने को मिला। अभी हमको क्या करना है, प्रगतिवाद में सबसे पहले मुख्य मुख्य लोगों के नाम लिखने हैं, जैसे मुक्तिबोध। क्या है साथियों? मुक्तिबोध लिख दिया। अब मुक्तिबोध का समयकाल लिख दो और मुक्तिबोध की एक दो रचनाओं के नाम लिख लेना नोट्स बनाते समय, ज्यादा नहीं लिखना है। अब आपको लग रहा होगा कि सर सभी महत्वपूर्ण है, ना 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 ना, कुछ कुछ का ही के बारे में लिखना है, ज्यादा के बारे में नहीं लिखना है, सिर्फ कुछ कुछ के बारे में ही लिखना है। ठीक, मुक्तिबोध हो गई। मुक्तिबोध के बाद में साथियों यात्री का नाम लिखना है नागार्जुन। नागार्जुन क्या साथियों? नागार्जुन। उनको यात्री नाम से भी जानते हैं, बाबा के नाम से भी जानते हैं। अब इनकी प्रमुख रचनाओं के नाम लिखना है, इनका उसको लिखना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। उसके बाद में साथियों केदारनाथ अग्रवाल, केदारनाथ अग्रवाल और है साथियों त्रिलोचन। जैसे चार लोगों के नाम लिख दिया आपने, त्रिलोचन। ऐसे नोट्स बनाने हैं। अब इनकी एक एक दो दो कृतियों के नाम हमको लिख लेने हैं। आई रिपीट, एक एक दो दो कृतियों के नाम लिखने हैं ताकि हमको एक आइडिया आ जाए कि भाई ये ये वो है प्रयोगवाद प्रगतिवाद में ये ये चीजें हैं। अब हमको आइडिया आ गया है भारतेंदु काल में कौन कौन से लोग थे, भारतेंदु काल में कौन कौन सी प्रमुख रचना थी, द्विवेदी काल में कौन कौन राइटर थे, द्विवेदी काल में कौन कौन सी रचना थी, छायावाद में कौन कौन राइटर थे, छायावाद में कौन कौन सी प्रमुख रचनाएं थी, समय काल क्या था। फिर उसके बाद में प्रगतिवाद में बाद में क्या है, 1936 से लेकर 1943 कौन कौन हुए, नागार्जुन हुए, मुक्तिबोध हुए, हरि त्रिलोचन हुए, केदारनाथ हुए। ये साथियों हमने यहां पर लिख दिया। अब ये क्या थी, इस समय गरीब लोगों की बात होने लगी थी, यहां पर बात करने लगी भुखमरी की, यहां पर बात होने लगी पूंजीवाद की, कि अमीर आदमी अमीर हो रहा है और गरीब आदमी गरीब हो रहा है। ये बात यहां पर इस कालक्रम में, इस कालखंड में होने लगी। धीरे धीरे इस कालखंड में इस सोच का जो दायरा था वो 10 साल तक चला और 10 साल के बाद में फिर से नई सोच आई और वो थी साथियों प्रयोगवाद। क्या थी साथियों वो? प्रयोगवाद थी। इधर देखिए, एक अलग, एक अलग पेज ज्वाइन कर लेता हूं, ये रहा। चलिए अब हमारी अगली अगला साथियों प्रयोगवाद, पांचवें नंबर पर क्या आंसर है? प्रयोगवाद। लिखो, कॉपी में नोट करते जाओ, प्रयोगवाद। प्रयोगवाद कब से कब तक चला? 1943 से लेकर 1951 तक। ये नोट कर लो आप, ये नोट करने वाली चीज है। 1943 से, हाँ 1943 से लेकर साथियों कब चला? 1951 तक। अब इनके प्रमुख कवि कौन कौन हुए थे? देखो यहां पर कौन कौन सी बात होने लगी, यहां पर एकल व्यक्तित्व की बात होने लगी। जैसा कि आप लोगों ने लैपटॉप डिस हो गया, रुको लैपटॉप को चार्ज में लगा देता हूं, कहीं ऑफ ना हो जाए, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, लैपटॉप को चार्ज में लगा तो कहीं ऑफ ना हो जाए कि हमको पता ही ना लगे, चलती क्लास बीच में रुक जाए यार, नहीं तो पता मुझे अच्छा लगा कि मुझे पता लग गया अभी, रुक जाओ, हाँ, हो गया चार्ज। अब यार यहां पर प्रयोगवाद में क्या हुआ कि जो हम पूंजीवाद और मार्क्सवाद की बात कर रहे थे, प्रयोगवाद में, पिछले प्रगतिवाद में जो हम पूंजीवाद और उसकी मार्क्सवाद की बात कर रहे थे इस वाले काल में, इस वाले खंड में, अब यहां पर उनसे बिल्कुल अलग एकल क्या आ गया, एकल।
यहां पर एकल व्यक्तित्व की बात होने लग गई थी, यहां पर एकल व्यक्तित्व की बात होने लगी थी। किसी ने अगर प्रेमचंद की कहानी पढ़ी हो तो प्रेमचंद की कहानी और उपन्यासों में आपको लगेगा कि सर्व समाज की बात हो रही है, मजदूरों की, किसानों की, दलितों की, सबकी बात हो रही है। लेकिन आपको जब प्रसाद की कहानी पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि प्रसाद की कहानियों में मतलब किसी पर्टिकुलर इलीट वर्ग की बात हो रही है, सबकी बात नहीं हो रही। इसी तरीके से जब हम प्रयोगवाद, प्रगतिवाद पढ़ते हैं तो अब हमको लगता है कि हम प्रेमचंद की तरह काम कर रहे हैं। जब हम प्रयोगवाद पढ़ते हैं तो हमको लगता है हम कहीं ना कहीं प्रसाद की तरह बात कर रहे हैं। इस समय प्रमुख राइटरों में कौन थे? अज्ञेय जी थे। लिखो नोट करके, अज्ञेय। ऐसे ही बनता है कारवा। क्या लिखो चाहते हो? यहां पे लिखो अज्ञेय, ऐसे लिखो भवानी प्रसाद मिश्र, इनके ऐसी चीजें लिखो, अज्ञेय, भवानी प्रसाद मिश्र। अब हमको क्या करना है? इनका समयकाल लिखना है और इनकी दो दो रचनाओं को लिखना है आपको कॉपी में। कैसे बनते हैं नोट्स? दो दो रचनाओं को ही लिखना है केवल। तो हमने दो दो रचनाएं यहां पर लिख दी। आपको सच में Video पसंद आ रहा है, मैंने एक बार भी आज आपसे ये नहीं कहा कि तुम Video को लाइक करो। मैं ये ईमानदारी से देखना चाहता हूं कि अगर मैं इतना अच्छा पढ़ा रहा हूं तो कितने लोगों ने Video को लाइक किया है इस समय। हाँ, काफी अच्छे लोगों ने लिख दिया, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी छोटे होंगे जिन्होंने लाइक नहीं किया, वो लाइक कर दो Video को पहले, है ना। आप लोग पहले Video को लाइक कर दो, इतने सारे लोग क्लास देख रहे हैं, आप लोग Video को लाइक कर दो। और हाँ सुनो, एक बार थोड़ा सा Video को शेयर भी कर दिया करो आप। श्री कह रही है प्लीज रिप्लाई, क्या बोल दिया ऐसा भाई? बोलो श्री, क्या है आपका कमेंट तो लिखो बेटा, आपका कोई कमेंट मिला ही नहीं मुझे, आप कमेंट लिखो। प्रयोगवाद के बाद में आता है साथियों नई कविता। लिखो नई कविता। 1951 से लेकर कब तक बताओ मुझे, 1951 से लेकर कब तक नई कविता, 1951 से लेकर कब तक, नीचे कमेंट्स करते जाइए। 1951 से लेकर 1960 तक साथियों नई कविता की बात होती है। अब देखो यहीं से आप गड़बड़ करते हो, आप लास्ट पढ़ते हो प्रयोगवाद प्रगतिवाद तक, और उसके बाद में आपको खुद को पता नहीं कि नई कविता भी कोई चीज है, ए कविता भी कोई चीज है, साठोत्तरी कविता भी कहीं से आई थी, ये आपको खुद को आइडिया नहीं है। चलो हम बैठे हैं, आप चिंता क्या करते हो, एक एक चीज आपको समझा देंगे। नई कविता में जो व्यक्तिवादी एकल धारा की बात हुई थी, मैं आपको बता दूं जो पिछली यहां पर तार सप्तक और चल गया था, यहां पर, यहां पर तार सप्तक और आ गया था, तार सप्तक।
यहां पर तार सप्तक का और दौर आ गया था, प्रयोगवाद में तार सप्तक और चलने लग गया था, इस चीज को और ध्यान रखना। नई कविता में साथियों क्या है कि व्यक्तिवादी आधुनिकता की बात की गई। क्या है? व्यक्तिवादी आधुनिकता। और राइटर कौन थे? वही अज्ञेय जी। अज्ञेय जी यहां भी है, लगातार काम कर रहे हैं, यहां पर भी नई सोच के साथ। क्या कर रहे हैं? व्यक्तिवादी आधुनिकता। ये साथियों अज्ञेय तो थे यहां पर जो व्यक्तिवादी आधुनिकता की बात कर रहे थे, जबकि साथियों दूसरे थे कौन से? मुक्तिबोध। दूसरे कौन थे यहां पर? मुक्तिबोध। वो क्या साथियों? समाजवादी आधुनिकता की बात कर रहे थे। ये साथियों हमारी नई कविता हो गई। क्या हो गई साथियों? हमारी नई कविता हो गई। नई कविता के बाद में एक आती है ए कविता। समय काल बताओ, ए कविता का समय काल बताओ। ए कविता, हाँ, एक आती है साथियों ए कविता 1960 से आगे बताओ, 1960 से कब तक? एक आता है ए कविता का दौर। बताओ 1960 से कब तक आता है? अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो याद होगा ना। ए कविता 1960 के बाद में क्या आता है बताइए। क्या असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पीएचडी जरूरी है? हां भी और ना भी। मैंने इस पर कई सारे वीडियोस बना रखे हैं, आप सर्च कर लो कि पीएचडी कंपलसरी Dr Lokesh बाली। हां भी और ना भी। अभी जो सूचना आई है वो वैसे ही है, अभी उसमें कोई आधिकारिक चीजें नहीं है। अगर अभी अभी बहुत से लोगों ने वीडियो बना रखे होंगे ना, वो अभी आधिकारिक सूचना नहीं है, इंप्लीमेंट नहीं हुई है, बात चल रही है, रूमर्स हैं, वो केवल बात चल रही है, इंप्लीमेंट नहीं हुआ है कुछ भी, है ना। तो मैंने वीडियो बना रखे हैं पीएचडी कंपलसरी Dr Lokesh बाली, लिख लो यूट्यूब पर, आपको मिल जाएंगे वीडियो। वहां एक डिटेल्ड में चीजें समझा रखी है मैंने अच्छी तरीके से। एक कविता आती है साथियों 1960 में, और 1960 से लेकर ये लगभग 1967 तक हमारे साथ रहती है एक कविता।
एक कविता में साथियों निराशा की कविता लिखी गई है। क्या है? निराशा की कविता। नाम कैसे पड़ा इससे मुझे कोई मतलब नहीं है, आपको ऐसे डाल लेना है। निराशा की कविता, प्रमुख प्रमुख लोगों के नाम डालने हैं हमको। कौन कौन थे? गंगा प्रसाद। क्या साथियों? गंगा प्रसाद। लिखो लिखो, नोट्स बनाओ, लिखो कौन कौन थे प्रमुख प्रमुख लोग। जैसे कौन थे? एक था गंगा प्रसाद। क्या साथियों? गंगा प्रसाद विमल। गंगा प्रसाद विमल, आपने नाम सुना होगा बहुत अच्छी तरीके से। जगदीश चतुर्वेदी और धूमिल सबसे ज्यादा प्रसिद्ध हैं। धूमिल संसद से सड़क तक इंदिरा के खिलाफ हो गए थे पूरी तरीके से। धूमिल इंदिरा जी के पूरी तरीके से खिलाफ थे, सरकार के खिलाफ थे, इंदिरा जी के नहीं, मतलब सरकार के खिलाफ थे। बड़ा शानदार। आजकल तो भूल ही जाओ तुम खिलाफ होना किसी के। तो आपको पता होगा साथियों, इस तरीके से एक कविता लिखी गई। तो हमको इस तरीके से पूरे काल का नामकरण और विभाजन कर लेना है। एक कविता के बाद में भी कुछ आया है क्या, बताइए। अगर आप चाहते हो कि और समझाऊं आगे, आप चाहते हो क्या और समझाऊं आगे? ए कविता के बाद में आया था साथियों, और समझा देता हूं, चलो आगे। ए कविता के बाद में क्या आया है आगे बताओ मुझे, कुछ कोई कमेंट करिए कि ए कविता से आगे कुछ आया है क्या? ए कविता से आगे एक भाग था, वो था जनवादी कविता। क्या था? जनवादी कविता। क्या था साथियों? जनवादी कविता की बात हुई थी। ए कविता के बाद में जनवादी कविता। समय काल लिख देता हूं, 1967 से लेकर 1980 तक हम जनवादी कविताओं के मध्य रहे। इतना डिटेल्ड में, इतने विस्तृत तरीके से आपको कहीं नहीं बता रखा होगा। इस प्रकार से हमको नोट्स बनाने हैं, और अगर यकीन मानो ऐसे आपने नोट्स बना लिए ना इस तरीके से, तो जेआरएफ हम केवल 3-4 महीने की पढ़ाई में कर सकते हैं। खुद मैंने किया है, आप भी कर लोगे। आप तो मेरे चेले हो तो और तो और, और तो आप तो और भी एक्सपर्ट हो। समकालीन, समकालीन कविता जो अभी चल रही है राइट नाउ 1980 के बाद से।
एक पूरी यात्रा हम लोगों ने कर ली है आज, पूरे काल विभाजन की, पूरे कालखंड की, कैसे हम नोट्स बनाएंगे, ये तमाम पूरी साथियों हमने पूरी चीजें आज के इस सेशन में कर ली है, पढ़ ली है। अब जरूरी बात पर ध्यान दो और अभी मैं आप लोगों के कमेंट्स लेने वाला हूं और बात करूंगा, लेकिन तो ये टेलीग्राम चैनल है, इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से मुझसे आप बात कर सकते हैं, जिसका नाम है डॉक्टर लोकेश वाली Unacademy. तो Unacademy का हमारा ऐप है, इस ऐप को डाउनलोड करो। ऐप को डाउनलोड करने के बाद में साथियों आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालने हैं। मोबाइल के बाद में यहाँ पर नेम लिखना है, मेल आईडी डालनी है, स्टेट को सिलेक्ट करना है, यहाँ पर साथियों ओटीपी आएगा वो डालना है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम पर आपको क्लिक करना है और साथ ही उसके बाद में आपको यहाँ पर आपका nta ugc net का सिलेक्ट करना है, आपका सब्जेक्ट का चुनाव करना है और गेट Subscription पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही गेट Subscription पर क्लिक करोगे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक तो प्लस और एक है साथियों आइकॉनिक। अब प्लस में क्या है, अगर आप हमारी प्लस क्लास ज्वाइन करते हो तो क्या लाभ मिलेगा। प्लस क्लास ज्वाइन करते हो तो साथियों मैं आपको लाभ बतला देता हूं। आपका पूरा पेपर वन हम कवर करवाएंगे थ्योरेटिकल, थ्योरी के रूप में, थ्योरी प्लस एमसीक्यूज, ठीक है। ये सभी क्लासेज लाइव होंगी, पेपर वन और पेपर सेकंड दोनों। सभी के आपको पीडीएफ नोट्स मिलेंगे और साथियों पूरा कंप्लीट कोर्स आपको यहां पर करवाया जाएगा, पेपर वन का भी पेपर टू का भी। आइकॉनिक में कुछ पर्सनल कोच वगैरह मिलेंगे एडिशनल, इनको आप देख सकते हो, बट अगर आप प्लस ज्वाइन करते हो तो वेल एंड गुड, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वैसे देखो एक उदाहरण ले लेते हैं हम यहां पर, उदाहरण उदाहरण ले लेते हैं साथियों बारह मंथ का। अगर आप बारह मंथ का प्लस क्लास ज्वाइन करते हो, सबसे बेस्ट है ज्वाइन कर लेना। अगर आप बारह मंथ का प्लस क्लास ज्वाइन करते हो तो वैसे जो फीस लग रही है वो लग रही है पंद्रह हजार नौ सौ पचास। क्या लग रही है? पंद्रह हजार नौ सौ पचास लग रही है। लेकिन अभी एड ए रेफरल कोड में LOKESH11 लगाकर अप्लाई करने से, एड ए रेफरल कोड में LOKESH11 के बीच में गैप नहीं है, ऐड करने से आपको ट्वेंटी परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा और फीस लग रही है बारह हजार सात सौ सत्तर। ये बारह हजार सात सौ सत्तर जो फीस लग रही है पेपर वन की भी है और इसी में पेपर टू की भी है। हाँ, इसी में टेस्ट सीरीज भी है, इसी में मॉक टेस्ट भी है, इसी में नोट्स, सब कुछ आपको यही फीस के अंदर है। एड, एडिशनल फीस आपको नहीं देने की आवश्यकता। तो ये ऑफर चल रहा है, इसका लाभ उठा लेना भाई साहब। आइकॉनिक में भी ऑफर है, दोनों में आप अपने अपने हिसाब से आप लाभ उठा सकते हो।
सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है, उम्मीद है आपको ये चीजें पसंद आई, जिसमें आपको 20% का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। ये डिस्काउंट साथियों केवल 12 से लेकर 17 दिसंबर तक ही वैलिड है, यानी 12 टू 17 दिसंबर 2022 इन दिनों ही ये वैलिड है साथियों, जब आप 20% का डिस्काउंट प्राप्त करोगे। तो ये बहुत ही शानदार ऑफर आपके सामने निकल कर आया है। तो Unacademy प्लस और आइकॉनिक Subscription ज्वाइन करते समय आपको 20%, देखो 20% का तो एक ऑफ मिलेगा आपको, प्लस 10% अप टू ये डिस्काउंट और मिलेगा, यानी कि अप टू 30%, यानी कि 30% अप टू का आपको डिस्काउंट देखने को इस समय वर्तमान मिल रहा है। जाइए रेफरल कोड में LOKESH11 लगाकर अप्लाई कर देना। ये आपको ऑफर तभी मिलेगा जब आप LOKESH11 रेफरल कोड लगाकर अप्लाई करोगे। ये केवल और केवल वैलिड रहने वाला है 12 से 17 दिसंबर।